छोटे पर्दे का मोस्ट पॉपुलर सीरियल Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin शनिवार 27 जुलाई 2024 के एपिसोड में फुल ऑफ ड्रामा रहने वाला है। तो आइए जानते हैं कि आज के एपिसोड में क्या क्या होने वाला है। छोटे पर्दे का मोस्ट पॉपुलर सीरियल Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin में ड्रामा कभी खत्म नहीं होता। इस शो में दिखाए जा रहे एपिसोड में कुछ न कुछ होता रहता है। बीते एपिसोड में देखने के लिए मिला था कि अपने पार्टनर के सामने रजत अच्छा पति होने का दिखावा करता है। रजत की इस हरकत की वजह से सवि का पारा सातवें आसमान पर पहुंच जाता है। ऐसे में सवि रजत की अच्छे से क्लास लगाने वाली है। तो आइए जानते हैं कि आज के एपिसोड में क्या क्या होने वाला है। आज की एपिसोड में आप देखेंगे कि सवि सई को तोहफा दिलाती है। सवि की वजह से सई के घर में हंगामा मच जाता है। इस दौरान सवि की मुलाकात सई की मां से होती है। सवि सई की मां की बातों में आ जाती है। वहीं रजत अपनी मां से बात करेगा। इसी बीच सीरियल Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin की कहानी में एक और बदलाव आने वाला है। इस बदलाव की वजह से सीरियल Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin की कहानी में बड़ा भूचाल आ जाएगा। सीरियल में आगे देखने के लिए मिलेगा कि सवि गुरु पूर्णिमा का त्योहार मनाएगी। इस दौरान सवि को ईशान की बहुत याद आएगी। वहीं सई की दादी उसकी कस्टडी को लेकर काफी परेशान हो जाएगी। सई की दादी घर में सत्यनारायण की कथा करवाने का फैसला करेगी। रजत का पार्टनर उससे कथा में आने की जिद करेगा। ये बात जानकर रजत घबरा जाएगा। रजत हड़बड़ी में सवि से बात करेगा। रजत सवि को कथा में आने के लिए कहेगा। वहीं सई भी सवि को कथा में आने के लिए मनाएगी। सई के कहने पर सवि सत्यनारायण की कथा में पहुंच जाएगी। शांतनु भी अपने परिवार के पास पहुंच जाएगा। ईशा और शांतनु के साथ हारिनी गुरु पूर्णिमा मनाएगी। दूसरी तरफ सवि सई के साथ कथा में बैठेगी। यहाँ पर सवि रजत की पत्नी होने का दिखावा करेगी।